यूपी में आज से एक बार फिर फ्री राशन का वितरण शुरू कर दिया गया है। आज से प्रत्येक यूनिट पर पाँच किलो फ्री चावल और प्रति परिवार एक किलो सूखा चना दिया जा रहा है। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं संवाददाता दीपक श्रीवास्तव।
इस Lockdown में हर व्यक्ति तक अनाज पहुंच सके, हर व्यक्ति तक राशन पहुंच सके, इसके लिए Uttar Pradesh सरकार लगातार कोशिशें कर रही है और आज से इन्हीं कोशिशों के तहत राशन कार्ड के जरिए लोगों को फ्री में अनाज दिया जा रहा है। पर यूनिट पाँच किलो चावल और हर परिवार को एक किलो सूखा चना दिया जा रहा है और सभी शहरी और ग्रामीण क्षेत्र में इसका वितरण शुरू हो गया है आज से लेकर के और पच्चीस तारीख तक ये वितरण चलेगा। गोरखपुर का अगर बात करें तो साढ़े सात लाख कार्ड होल्डर हैं गोरखपुर में, शहरी और ग्रामीण इलाकों को मिलाकर के, और पिछले दो महीनों में दस हज़ार नए कार्ड बनवाए गए हैं। और जिला प्रशासन की कोशिश है कि हर व्यक्ति के घर तक अनाज पहुंच सके और इसके लिए कोटेदारों को दो दिन पहले निर्देश दिए गए थे कि कहीं पर किसी को कोई दिक्कत ना हो और जहां पे लोग परेशान हैं ग्रामीण इलाकों में खास तौर पे जिनके घरों में खाने पीने की दिक्कतें हैं, उन तक अगर ये फ्री अनाज पहुंचता है तो कम से कम एक महीने तक की पूरी व्यवस्था हो जाएगी। कोटेदार हमारे साथ हैं रामदेव जी, बताइए कितने लोगों को राशन पहुंचा रहा है रामदेव जी और कितना ये बड़ा उपलब्धि अगर माने सरकार को कि इस संकट में लोगों तक फ्री अनाज पहुंच रहा है?
लगभग में दो सौ उनहत्तर कार्ड पात्र गृहस्थी का है और तिरपन कार्ड है ये अंत्योदय, सबको राशन देते हैं बराबर। हाँ, इस महीने से जितना यूनिट है उतना चावल दे रहे हैं और एक किलो चीनी दे चना दे रहे हैं।
क्या क्या दे रहे हैं आप? चना दे रहे हैं। तो पर यूनिट पाँच किलो चावल और पर फैमिली यहाँ पे उनको एक किलो सूखा चना दिया जा रहा है। और चावल की भी अगर गुणवत्ता की बात करें तो काफ़ी अच्छा ये चावल है जो यहाँ पे लोगों को दिया जा रहा है। दाने दाने के लोग मोहताज हो गए थे और ऐसे में अगर सरकार की ये सुविधा इनके घर तक पहुँच रही है तो इस सुविधा का वो लोग काफ़ी लाभ ले रहे हैं। और हर व्यक्ति तक इस दस दिन में सरकार की भी कोशिश है कि उनके घरों तक जो गरीबी में जूझ रहे हैं, जो फंसे हुए हैं दूसरे जगहों पर, उनके परिवार के लोग भूखे न रहें और ऐसे लोगों के लिए ये राशन कार्ड के जरिए आज चावल और चने का वितरण किया जा रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट प्रदीप के साथ दीपक श्रीवास्तव, News State गोरखपुर।